एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री यानी कि इतिहास के कुछ बीबीआई एमसीक्यू जो आप सभी बच्चों को एग्जाम में देखिए डायरेक्ट ये सब सवाल पूछे जाएंगे, तो आप इन सवालों को नोट डाउन करिएगा। 40 में 40 देखिए आपको गारंटी मिल जाएगा अगर आप सारे के सारे लेक्चर्स को देखते हैं और अपने प्रॉपर नोट्स के बना के बनाने के बाद इन सभी सवाल को याद करके चल जाइएगा तो आपका 40 में 40 रहा पक्का। तो कौन से वो सवाल है चलिए इस वीडियो में देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू अगर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, देखिए साथ में बेल आइकन पे क्लिक करिएगा ताकि इसी प्रकार हर अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलते रहे। और भी मैं आपसे बच्चों को बता दूं, आपसे बच्चों को हिस्ट्री हो चाहे इकोनॉमिक्स हो चाहे पॉलिटिकल साइंस, सारे के सारे देखिए लेक्चर आपको हमारे चैनल पर अपलोडेड मिल जाएंगे। तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को शेयर करवा दीजिएगा ताकि उनको भी जानकारी मिले और वो अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स लाएं। तो चलिए आज के वीडियो को हम शुरू करते हैं, देखते हैं आपसे बच्चों के लिए कौन से प्रश्न आपको पहले मिलेंगे। पहला सवाल देखिए आपसे पूछा जाएगा कि अल बरूनी किसके साथ भारत आया था। आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गजनबी, मोहम्मद गौरी या फिर बाबर। तो याद रखिएगा जो अल बरूनी था वो किसके साथ भारत में प्रवेश किया था, तो मोहम्मद गजनवी के द्वारा, उनके द्वारा साथ में उनके आया था ये अल बरूनी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। फिर अब इब्न बतूता, आपने नाम सुना होगा, किस देश का निवासी था आपसे पूछा जाएगा, तो मिस्र का, पुर्तगाल का, मोरक्को का या फिर फ्रांस का। तो इब्न बतूता याद रखिएगा किस देश का निवासी था, तो वो था कौन सा, तो हमारा सही होगा ऑप्शन नंबर मोरक्को, मोरक्को यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल देखिए हमारे पास, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का जो विवरण है वो अपनी यात्रा पूरा जो बताया है वो किस भाषा में लिखा गया था, फारसी में, उर्दू में, अंग्रेजी या फिर अरबी। तो देखिए ये आप खुद भी दिमाग लगा कर सकते हैं, जो इब्न बतूता था वो मोरक्को, मोरक्को का कहाँ करता बिलोंग करता था और वहाँ के बेसिकली वो अपने किस भाषा में लिखता था, तो फारसी में लिखता था। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए गुप्त काल में कौन सा चीनी आते, देखिए गुप्ता पीरियड में कौन सा चीनी आते जो भारत में प्रवेश किया था, बताने आया था, इत्सिंग नाम था, फाहियान नाम था, हुएनसांग था या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भारत में देखिए कौन आया था, वो था फाहियान था, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल हमारे पास, दिल्ली से जो दौलताबाद को किस शासक ने, देखिए क्या था, दिल्ली पहले राजधानी थी, लेकिन दिल्ली से दौलताबाद राजधानी किसके शासक ने बनवाया था, बलबन ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, अलाउद्दीन खिलजी या फिर अकबर ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो याद रखिएगा मोहम्मद बिन तुगलक। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक। अगला सवाल है वास्को डी गामा, आपको मालूम होगा भारत में आया था सबसे पहले, तो किधर से आए थे, तो केरल के कालीकट नामक स्थान पर पहुंचे, लेकिन उनका डेट क्या था, एग्जैक्ट डेट हमें ये बताना है। तो याद रखिए भारत में कब प्रवेश किए थे, तो ये था 17 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी था। ठीक है, याद रखिए केरल में कालीकट क्यों आए थे, बेसिकली देखिए सीधा बात है, भारत में देखिए सीधा बात है मसालों को बहुत अच्छा व्यापार चलता था, मसाले की खोज करते या फिर किसी वो निकले ही थे ऐसे घूमने के लिए, ठीक है, ताकि दूसरे दूसरे देश की खोज कर सके। तो वास्को डी गामा भारत कब पहुंचा, तो सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे इसका आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल देखिए हमारे पास, भारत की जिन तीन भाषाओं में ग्रंथों में अरबी भाषा में हुए अनुवादों को अलबरूनी परिचय। देखिए भारत के तीन भाषाएं थे, उनको ग्रंथ के रूप में अरबी भाषा में उनको अनुवाद में जो अरबी में परिचित था वो कौन सी भाषा थी हमें ये बताना है। आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, संस्कृत, पाली तथा प्राकृत। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है हिंदी, संस्कृत तथा तमिल, या फिर option number C Hindi, Urdu, Sanskrit, या फिर संस्कृत, तेलुगु तथा मलयालम। तो कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों? वो है हमारे पास संस्कृत भाषा था, एक पाली था और एक प्राकृत भाषा थी हमारी। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए हमारे पास, मार्को पोलो ने तेरहवीं शताब्दी में जिस स्थान से चलकर चीन और भारत की यात्रा की थी उसका नाम था। मतलब मार्को पोलो देखिए तेरहवीं थर्टीन सेंचुरी में क्या किया था, चीन और भारत के बीच यात्रा थी, लेकिन उस रूट का क्या नाम था, जिस स्थान से चलना शुरू किया था वो बताना। वेनिस था, पेरिस था, बोन या फिर बर्लिन से। तो कहाँ से चलना स्टार्ट किया, तो याद रखिए वेनिस से इसने स्टार्ट किया था। उसके जगह का नाम क्या था, तो उस नाम था Venice. Option number A right answer हो जाएगा। फिर अगला सवाल हमारा देखिए, अनेक विदेशी यात्रियों ने भारत की जिन दो चीजों को असामान्य माना है, कौन सी भारत की दो चीजें जिन्हें असामान्य माना है वो क्या है? दूध तथा अंडे, नारियल तथा पान, पपीता तथा टमाटर या खरबूज तथा तरबूज। तो किन्हें माना है याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाएगा, कंफ्यूजन मत हो जाइएगा। इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नारियल और पान को जो भी हमारे विदेशी यात्री थे उन्होंने भारत की असामान्य माना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, नारियल तथा पान, ठीक है। अगला सवाल है हमारा कि अल बरूनी भारत में जिस शताब्दी में आया था, कौन से शताब्दी में अल बरूनी मोहम्मद गजनी के द्वारा, तो याद रखिएगा उस टाइम कौन सा सेंचुरी चल रहा था, तो वह था ग्यारहवीं शताब्दी था, ठीक है। याद रखिए यानी इसे ग्यारहवीं सेंचुरी, इलेवन सेंचुरी भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है हमारे पास इब्न बतूता को भारत यात्रा को जिस शताब्दी संबंधित, इब्न बतूता देखिए भारत में किस कौन सी शताब्दी में सीता पर यात्रा करने आया था, ये भी यहाँ पर पूछा जाएगा। तो याद रखिएगा ग्यारहवीं, बारहवीं, फिर अगला ऑप्शन है हमारा चौदहवीं या फिर तेरहवीं। तो कौन सा सेंचुरी में वो आया था, याद रखिए फोर्टीन सेंचुरी, चौदहवीं शताब्दी में वो क्या हुआ था, भारत में यात्रा करने के लिए आया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चों, सी इसका सही जवाब हो जाएगा। फिर अगला सवाल देखिए हमसे पूछा जाएगा, फ्रांसवा बर्नियर जिस देश से भारत आया था उसका जो नाम था, पुर्तगाल से वो आया था, फ्रांस से आया था, इंग्लैंड से या स्पेन से, तो कहाँ से आया था याद रखिएगा ये आया था फ्रांस से। फ्रांसवा बर्नियर कहाँ से आया था भारत में, तो आया था फ्रांस से आया था, ऑप्शन नंबर बी। फिर इब्न बतूता के अनुसार उसे मुल्तान से दिल्ली की यात्रा करने में जितने दिन लगे थे, मतलब मुल्तान से वो दिल्ली आया था, उसको कितने दिन लगे थे ये हमें बताता है, चालीस, पचास, दस या साठ। तो कितने दिन लगे थे, तो याद रखिएगा चालीस दिनों सफर तय किया था मुल्तान से दिल्ली की यात्रा। फिर देखिए मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली का जो काजी था उसे किसने नियुक्त किया था, अल बरूनी को, इब्न बतूता को, वर्नियर को या फिर अबू रजाक को, अब्दुल रजाक को, किसको नियुक्त किया था हमें यह बताना है। तो याद रखिएगा क्या किसको बनाया था, तो इब्न बतूता को ही किसने बनाया था दिल्ली का काजी, तो वो था मोहम्मद बिन तुगलक। ऐसे भी सवाल पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा फोर्टीन का क्या हो जाएगा बच्चों, बी इसका आंसर हो जाएगा, option number B Ibn Battuta right answer है।
फिर अगला देखिए हमारे पास मध्य एशिया के रास्ते होकर इब्न बतूता सन देखिए तेरहवीं शताब्दी थर्टीन तेरह सौ में स्थल मार्ग से कहाँ पहुंचा था हमें ये बताना, ठीक है। तो आपके पास चार ऑप्शन दिए गए, सिंध पहुंचा था, लाहौर पहुंचा था, पानीपत या फिर मुल्तान पहुंचा था। कहाँ पहुंचा था हमें ये पूछा गया है, तो ये कहाँ पहुंचा था, ये पहुंचा था सिंध। सिंध वर्तमान देखिए पाकिस्तान वाला एरिया भारत के कुछ क्षेत्रों में पड़ता है, वो इस कहा, इस इलाके को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए हमारे पास, तहकीक हिंद में किसकी यात्रा का वृत्तांत लिखा गया है? तहकीक हिंद जो बुक है उसमें किसकी यात्रा बताई गई, अलबरूनी की, अब्दुल रजाक की, फाहियान की या फिर मार्को पोलो। तो किसकी यात्रा का बताया गया, तो याद रखिएगा अलबरूनी के option number A right answer हो जाएगा। तो याद रखिएगा तहकीक हिंद किसकी यात्रा का वृत्तांत लिखा गया है, तो ये अलबरूनी की यात्रा का वृत्तांत यहाँ पर बताया गया तहकीक हिंद में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल याद रखिएगा, मेगस्थनीज आपसे पूछा जाएगा कि मेगस्थनीज कौन था, तो यात्रा था, यात्री था, व्यापारी था, एक राजदूत था, गुलाम था। तो देखिए जब मैं आपको क्वेश्चन से कंप्लीट करवाऊंगा तो वहां पर मेगस्थनीज के बारे में बताऊंगा कि मेगस्थनीज था कौन। फिलहाल अभी याद रखिएगा कि वो एक राजदूत था, राजदूत था सॉरी, ठीक है, वो किस देश का राजदूत था वो भी आपको बता दूंगा सारा का सारा बात, जहां पर क्वेश्चन से जब करवाऊंगा तो सारा वहां पर टर्मोलॉजी मैं आपको क्लियर करता चलूंगा। फिलहाल याद रखिएगा कि मेगस्थनीज कौन था, तो वो एक राजदूत था। फिर अगला सवाल हमारे पास, किताब उर रहेला में जो किसकी यात्रा का वृत्तांत हमें मिला है, अलबरूनी की, अब्दुल रजाक का, इब्न बतूता या फिर वर्नियर की। तो किसका यहाँ पर यात्रा वृत्तांत मिला हमें, तो याद रखिएगा Ibn Battuta, option number C क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल है, भारत की जो डाक व्यवस्था का वर्णन अपने यात्रा वृत्तांत में किसने किया था या फिर कौन किया था? भारत की डाक व्यवस्था का अलबरूनी ने, इब्न बतूता ने, वर्नियर ने, अब्दुल रजाक। देखिए चाहे टर्म आपको पढ़ने हैं, अगर आप खुद में घर में टर्म पढ़ सकते किताब लिखे तो पढ़ लीजिएगा, आपको खुद ब खुद यहाँ से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर डाक व्यवस्था किसने वर्णन किया था, तो याद रखिएगा इब्न बतूता ने, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा, मॉन्टेस्क्यू नामक जो फ्रांसीसी दार्शनिक ने किस यात्री के विवरण के आधार पर प्रांच निरंकुशवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया था, यह हमें बताना है। तो किस यात्री के विवरण के आधार पर याद रखिए वर्नियर, टेवर्नियर, अलबरूनी या फिर इब्न बतूता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, वो होगा ऑप्शन नंबर ए हमारा Bernier, option number A Bernier right answer हो जाएगा। फिर अब्दुल रजाक समरकंदी नामक यात्री ने किसके यात्रा वृत्तांतों को पढ़ा और उनसे प्रेरणा ली थी, यह हमें बताना। यहाँ पर भी गलती से टाइप हो गया मुझसे, ठीक है, इसे आप हटा लीजिएगा, लिखिएगा कॉपी में। तो अलबरूनी की यात्रा वृत्तांत बताया था, मतलब उनसे प्रेरणा ली थी, इब्न बतूता से, वर्नियर से, इनमें से डी सारे के सारे ऑप्शन सही है। तो किससे उन्होंने, देखिए सीधा बात है कि प्रेरणा मिलती है, तो देखिए इब्न बतूता से, ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल है, अपने आंखों के सामने सती प्रथा का दृश्य देखकर कौन विदेशी आते देखिए मूर्छित हो गया था बताएं। देखिए पहले सती प्रथा होता क्या है कि जब किसी किसी स्त्री के पति का जब मान लो मृत्यु हो गया तो उसके साथ साथ उनकी पत्नी को साथ में जला दिया जाता, यही था सती प्रथा, ठीक है, जिसे राजा राम मोहन ने पूरी तरह प्रतिपादित कर दिया, बहुत मेहनत से हुआ था ये। तो कौन सा विदेशी आते था जो देख के से मूर्छित बेहोश हो गया था? अलबरूनी ने, अब्दुल रजाक, इब्न बतूता या आपका वर्नियर। तो कौन बेहोश हो गया था? तो याद रखिएगा वो था Ibn Battuta. Option number C क्या हो जाएगा? इब्न बतूता इसका सही जवाब। फिर देखिए लाहौर में एक 12 वर्षीय बालिका को जबरदस्ती सती बनाए जाने की मार्मिक घटना का आंखों देखा हाल। तो देखिए बताइए अभी जस्ट कौन देख के बेहोश हुआ था, खुद भी सोच सकते हैं। और इसका जो हाल था, ठीक है, इसको देख के विदेशी आते अपने बुक में बताया जाता है वृत्तांत में, तो याद रखिए उसका नाम क्या था? वर्नियर था। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर ट्वेंटी फोर्थ नंबर सवाल हमारे पास, मोहम्मद इब्न जुनिये ने मोरक्को के सुल्तान के कहने पर किसकी यात्रा वृत्तांत लिखी थी? अलबरूनी की, इब्न बतूता, अब्दुल रजाक या फिर वर्नियर। तो किसकी लिखी थी ये हमें बताना है। तो याद रखिएगा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इब्न बतूता की, ठीक है। किसकी यात्रा वृत्तांत लिखी थी? तो इब्न बतूता। फिर अगला सवाल हमारे पास, किस नगर का अथवा या फिर उसके किले का वर्णन प्राय अधिकांश यात्रियों द्वारा किया गया है? ग्वालियर का, उज्जैन का, लाहौर का या फिर पटना का। तो किस नगर का या फिर किस किले का बताया जा रहा है यहाँ पर? तो क्या होगा सही जवाब? इसका हो जाएगा ग्वालियर का जो किला था, या फिर कह सकते हैं ग्वालियर नगर के बारे में बताया गया था। तो 25 का ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए भारतीय अध्ययन संबंधी बाधाओं का वर्णन किस विदेशी यात्रा ने हमें बताया है, ये हमें बताना है। तो याद रखिए उसका नाम क्या था? उसका नाम था अलबरूनी ने बताया था। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर हमारे पास 27 है कि मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्रियों को कहा गया? देखिए मध्यकालीन जो युग था उसमें यात्रियों का जो सरताज किस यात्रियों का नाम दिया गया था? अलबरूनी को, मार्को पोलो को, वर्नियर को या फिर इब्न बतूता को। तो किसको कहा गया था? तो याद रखिएगा ये कहा गया था मार्को पोलो को सरताज कहा गया था मध्यकालीन यात्रियों का। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, जैसे घोंसले को पक्षी छोड़ता है उसी तरह किसी यात्री ने यात्री पर जाने होते अपने घर को छोड़ा। ये जो कथन देखिए बेसिकली किसका था, किस आदमी के लिए बताया गया था? अलबरूनी के लिए, मार्को पोलो, वर्नियर या फिर इब्न बतूता। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इब्न बतूता के लिए ये जो टर्मोलॉजी है या फिर ये कह सकते कथन ने दिया गया था। फिर अगला सवाल है, हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री आया था? तो ये डायरेक्ट सवाल आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा दरबारी कवि देखिए किस राजा के, कौन सा मुगल शासक दरबार में आया था, कौन अफ्रीकी, नाम से बता दिया जाएगा, तो कंफ्यूज मत हो जाइएगा। तो इनमें से देखिए सीधा बात है कोई नहीं आया था अफ्रीकी यात्री, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया, ये टर्म किसके लिए कहा गया हमें बताना है कि यात्रियों का राजकुमार किसे कहा गया, तो फाहियान को, ह्वेनसांग को, अलबरूनी को या फिर इब्न बतूता। तो किसे कहा गया है, तो ये कहा गया ह्वेनसांग को। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर होगा। और हमारा ये आखिरी सवाल है, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था, ये हमें बताना है। अकबर, जहांगीर, औरंगज़ेब या फिर शाहजहां। तो किसके दरबार में वो आया था? तो जहांगीर की जो दरबार सभा थी उसमें आया था कौन? कैप्टन हॉकिंस। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस
तो बुलंद दरवाजा कहाँ पर है? तो फतेहपुर सीकरी में। हुमायूं के भाई का नाम क्या है? कामरान, अस्करी, हिंदाल या फिर ये सभी। तो देखिए हुमायूं के जो भाई थे उनका नाम क्या था? कामरान था, अस्करी भी था, हिंदाल भी है, और इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? ये सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल आपसे परीक्षा में पूछा जाए कि मुगल कालीन चित्रकला किसके काल में चरमोत्कर्ष में मतलब सबसे ऊपर लेवल पर पहुंची थी? हुमायूं में, अकबर, जहांगीर या शाहजहां। तो जो मुगलकालीन चित्रकला वो सबसे टॉप लेवल किसके काल में पहुंची थी? याद रखिएगा, तो ये था जहांगीर के काल में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला हमारे पास रजमनामा के नाम से किस ग्रंथ का जो फारसी अनुवाद किया गया? ये तो रजम देखिए किस मतलब हमारे जो हिंदी ग्रंथ है उनका अनुवाद किसमें किया गया? फारसी में किया गया। रामायण का, महाभारत का, गीता का या फिर उपनिषद का। तो किसका किया गया? याद रखिए गीता का ही क्या किया गया, फारसी में अनुवाद किया गया। और नाम क्या है? रजमनामा। ऑप्शन नंबर आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा बच्चों? सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल पूछा जाए गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा? तो याद रखिएगा किनका ऑर्डर था, मतलब दिया गया था, तो अकबर के द्वारा उन्हें क्या लिखा था? हुमायूं नामा, मतलब हुमायूं की जो बायोग्राफी उन्होंने लिखी थी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। फिर देखिए जो बादशाह नामा है, ठीक है, यहाँ पर बच्चों थोड़े से ऑप्शन छूट गए हैं 28 नंबर में, मैं आपको बता देता हूँ उसका सही उत्तर क्या होगा। ये बादशाह नामा किसने लिखा है? तो याद रखिए कि अबुल फजल लिखा है, आपको ऑप्शन जरूरत नहीं है, डायरेक्ट याद रख लीजिएगा कि बादशाह नामा किसके द्वारा लिखा गया है, तो अबुल फजल के द्वारा ये लिखा गया है, ठीक है। बादशाह नामा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ना हमारा, यारसा जो कह सकते हैं बच्चों जो राजकीय नियम था वो किसने सबसे पहले लागू किया था? राज्य के जो नियम होते हैं, तैमूर हो गया, चंगेज खान हो गया, बाबर या फिर अकबर, तो किसने लागू किया था ये हमें बताना है। तो किसके द्वारा लागू किया गया था? चंगेज खान के द्वारा ये, ठीक है, आपने नाम भी सुना होगा चंगेज खान के बारे में बेसिकली, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, ना, आ, उसका सही उत्तर हो जाएगा। और आपको मालूम होगा कि ये किस प्रकार शासक था, तो क्रूर शासक था, आपको मालूम होना चाहिए। अगला सवाल देखिए हमारे पास कि हुमायूं नामा का जो अंग्रेजी अनुवाद है वो किसने किया? इसका भी देखिए हुमायूं नामा का अंग्रेजी अनुवाद किया गया है हेनरी वेबरिज के द्वारा, जेरेंट के द्वारा, ब्लैकमैन के द्वारा या फिर ग्राउंड हफडफ के द्वारा। तो देखिए हुमायूं नामा का जो अंग्रेजी अनुवाद है वो किनके द्वारा किया गया था? तो याद रखिए Henry Beveridge. Option number A इसका क्या होगा बच्चों, सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल आपसे पूछा जाए लाडली बेगम किसकी पुत्री थी? तो याद रखिएगा वीवीआई सवाल है परीक्षा में, नूरजहां की पुत्री का नाम क्या था? Ladli Begum. Option number A ही आपको सही जवाब मिल जाएगा कि पूछेगा कि नूरजहां की पुत्री जो थी उसका नाम क्या था, तो लाडली बेगम, और आपको टिक कर देना, ठीक है।
अगला सवाल आपसे पूछा जाएगा फतेहपुर सीकरी को, ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा मिक्स से हो गया, छूट गया यहाँ पर, आगे लिख लीजिएगा फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया, ठीक है, फतेहपुर सीकरी को राजधानी किसने बनाया, ये क्वेश्चन है। अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां या फिर बाबर ने। तो किसने राजधानी बनाया था फतेहपुर सीकरी को? तो अकबर ने ही क्या किया था, फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सटीक उत्तर हो जाएगा। फिर अगला सवाल देखिए आपसे पूछा जाए, दरबार में अभिवादन का तरीका जो होता निम्नलिखित में से कौन सा था? कॉर्निश था, सजदा था, पाइबोस था, ये सभी। देखिए ये सारे के सारे मैं आपको बताता हूँ, ये सारे के सारे क्या थे, दरबार में मुगल शासक के टाइम में चलता था। सजदा चलता, सिर झुकाना था, पाइबोस था, ये सब के सब कर्निश कॉर्निश भी क्या था, ये सब के सब नियम चलते थे अभिवादन के कहाँ पर चलता था, तो मुगल शासक के दरबारों में चलता था। इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर अकबर ने देखिए किस सन में दीन ही इलाही जो धर्म है वो चलाया था, पंद्रह सौ बासठ, पंद्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ सतानवे या फिर पंद्रह सौ इक्यासी में, किस वर्ष चलाया था अकबर ने दीन इलाही धर्म? तो याद रखिए पंद्रह सौ इक्यासी। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा बच्चों, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है देखिए पूछा जाए परीक्षा में कि दारा एवं शाहजहां के पास जो आगरा में रहती थी, ठीक है, दारा एवं शाहजहां के पास जो आगरा में रहती थी, कहाँ रहती थी ये बताना, जहां आरा, रोशन कौन रहती थी बताना है, रोशन आरा, गौहर आरा या फिर ये सभी क्या करे दारा और शाहजहां के पास आगरा में रहती थी, तीनों पुत्री उनके बेसिकली, तो कौन रहती थी हमें बताना है। तो याद देखिए वो जहां आरा रहती थी। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल आपसे पूछा जाए परीक्षा में कि दिल्ली में चांदनी चौक, आपको मालूम हो फेमस जगह है चांदनी चौक, मूवी भी आई थी चांदनी चौक टू चाइना अक्षय कुमार की। तो चांदनी जो चौक है वो ठीक है, उसका निर्माण किसने करवाया था? तो याद रखिए जहां आरा, रोशन आरा, गौहर गौहर आरा या फिर किसी भी नहीं, तो इसका जो निर्माण है वो किसने करवाया था? जहां आरा ने। ऑप्शन नंबर ए चांदनी चौक का निर्माण जहां आरा के द्वारा करवाया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सटीक आंसर हो जाएगा। फिर देखिए बाबर चंगेज खान का कौन सा वंशज था ये हम बताना है, पांचवा, सातवां या फिर बच्चों ऑप्शन नंबर बारहवां या फिर ऑप्शन नंबर डी चौदहवां। तो कौन सा वंशज था हमें ये बताना, तो याद रखिएगा चौदहवां वंशज था कौन, बाबर, किसका, चंगेज खान का। तो option number D right answer हो जाएगा। गुलबदन बेगम कौन थी आपको मालूम होगा, अभी मैंने आपको इससे पहले सवाल कराया था कि गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पे हुमायूंनामा लिखा था, तो याद रखिए अकबर के ऑर्डर पे लिखा था, लेकिन ये थी कौन पहले हमें पूछा जाए तो याद रखिएगा कौन थी ये, ये थी एक लेखिका थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। फिर अगला सवाल पूछा जाए परीक्षा में कि अकबर के समय राजकुमारों को अधिकतम कितने का मनसबदार मिलता, मतलब सीधा बात टैक्स या पैसा मिलता था, हम बताएं राजकुमार को पाँच हजार, सात हजार, दस हजार, बारह हजार। तो देखिए अकबर के समय जो राजकुमार को अधिकतर कितने का मनसबदार मिलता था, तो याद रखिएगा ये मिलता था बारह हजार। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए तुजुकी जहांगीरी की जो रचना है वो किसने की थी, चार आपको ऑप्शन दिए गए, अब्बास खां सरवानी, गुलबदन बेगम, जहांगीर या फिर नूरजहां। तो ये किनके द्वारा रचना की गई थी, याद रखिएगा आपसे पूछा जाए तो आप बता दीजिएगा कि जहांगीर के द्वारा। ये तुजुके जहांगीरी है, ये किसकी रचना थी, तो जहांगीर की थी।
अगला सवाल है, तुजुके बाबरी किसके द्वारा लिखा गया था? बाबर, फैजी, अबुल फजल या हुमायूं? तो इसका सटीक आंसर हो जाएगा बच्चों बाबर। तुजुके बाबरी किसने लिखी थी? तो बाबर ने लिखी थी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर अकबर के देखिए जो वजीर, पहला बात तो अगर पूछा जाए कि अकबर के सेनापति का नाम क्या था तो बैरम खां था, जो उसका बॉडीगार्ड बेसिकली कह सकते था। लेकिन अब हमसे पूछा, संरक्षक भी था, तो अकबर का वजीर कौन था ये हमसे पूछा गया, तो कौन था याद रखिएगा, वो था बच्चों आपका कौन था? बैरम खां। यही इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल फिर आपसे पूछा जाए कि मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता, तो याद रखिएगा जिले को किस नाम से जाना जाता, वो सरकार के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है बच्चों हमारा कि दीवाने अशरफ का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? भूमि विभाग का अध्यक्ष, वन विभाग का अध्यक्ष, राजस्व विभाग का अध्यक्ष या फिर सेना विभाग का अध्यक्ष कहा जाता है। तो याद रखिए जो दीवाने अशरफ है वो होता है राजस्व विभाग का अध्यक्ष होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। फिर अगला सवाल आपसे पूछा जाए कि भारत में सुलह कुल की जो नीति है उसका प्रतिपादन किसने किया था? हुमायूं ने, अकबर ने, जहांगीर ने या फिर औरंगजेब? तो ये जो नीति थी वो किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? तो अकबर के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका सही जवाब। और लास्ट सवाल है इस चैप्टर का हमारा कि भारत के जो अंतिम मुगल शासक का नाम क्या था? तो याद देखिए Bahadur Shah Zafar. Option number D इसका सही जवाब हो जाएगा। और इस चैप्टर देखिए टोटल।
क्वेश्चन थे जो आप सभी बच्चों को एग्जाम में आ सकते हैं, तो इन सवालों को नोट डाउन करिएगा और ये सारे के सारे सवाल की अपने एग्जाम घर में प्रैक्टिस करिएगा। और इसके अलावा भी देखिए आप सभी बच्चों को जो सब्जेक्टिव वाला पार्ट है वो भी करवा दूंगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में, तो आप सभी बच्चे चिंता मत करिए। एग्जाम के पहले दो दिन पहले मैं आपको सारा सब्जेक्टिव का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो कर दूंगा। बस आपको क्या करना है कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। मैं अपना काम देखिए प्रॉपर ढंग से कर रहा हूँ, तो आप सभी बच्चों को थोड़ा फर्ज बनता है कि इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों यार जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक जहाँ भी वहाँ पर तो शेयर कर दीजिएगा, ताकि आप देखिए आप थोड़ा वीडियो को शेयर करिए तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मैं बच्चों के लिए काम कर रहा हूँ, तो बच्चे मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।